Hello everyone, I hope you all are doing good. आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं the narcotic drugs and psychotropic substance act 1985। So, uh, हम इस एक्ट को कैसे पढ़ने वाले हैं पहले मैं बता देता हूँ। देखिए मेनली क्या है ना, अगर इस एक्ट को आप बहुत इन डेप्थ पढ़ोगे, कुछ वर्ड्स हैं मैं समझता हूँ कि आप लोगों को शायद डिफिकल्ट लगता होगा, ठीक है, कुछ साइंटिफिक नेम्स यहाँ पर दिए हुए हैं, बट हम इसको पढ़ेंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। कॉन्सेप्ट सारे समझेंगे, ओपियम कैसे बना, कहाँ से आया, कोका, कोका डेरिवेटिव क्या होता है, अ, सब चीज़ों को यहाँ पर बताया जाएगा, कैनबिस क्या है, इवन फोटोज़ भी इमेजेस के थ्रू आपको समझाया जाएगा कि ये इस चीज़ को कहा जाता है, ये ऐसे बनता है। बट बहुत ज़्यादा इन डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे हम यहाँ पर, और जो भी प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन जहाँ पर आए हैं उन पर ज़्यादा फोकस करके इस एक्ट को कंप्लीट किया जाएगा, ठीक है। तो ndps act 1985, इसके पहले थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में अगर हम बात करें इसकी, कि इस एक्ट की हिस्ट्री के बारे में, तो थोड़ा सा समझ लेते हैं कि क्या है। तो अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो आपको मालूम होगा 1985 से पहले, 1985 से पहले कोई कंसोलिडेटेड एक्ट नहीं था, ठीक है, कोई कंसोलिडेटेड एक्ट नहीं था। अब कंसोलिडेटेड एक्ट का मतलब है कि सब चीज़ें जहां पर कवर की गई हो, सारे ड्रग्स या साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस से रिलेटेड कोई एक्ट हो, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं था। मतलब एक्ट्स थे, ऐसा नहीं कोई एक्ट नहीं था। जैसे ओपियम एक्ट था, ओपियम एक्ट 1857 था आपका, जस्ट अ मिनट, हाँ, ओपियम एक्ट 1857 था। उसके बाद एक एक्ट आया ओपियम एट्टी, ओपियम एक्ट 1878 भी आया। उसके बाद आपका the dangerous drugs act 1930, dangerous drugs act 1930 भी आया, ठीक है। ये एक्ट थे, बट एक पर्टिकुलर ऐसा एक्ट नहीं था जहां पर सब कुछ कवर किया गया हो, जैसा कि आपका 1985 का एक्ट है। तो लेजिस्लेचर को लगा कि जरूरत है एक ऐसे एक्ट की जो कि सब कुछ कवर करता हो, ठीक है। तब जाके आपका ndps act 1985 जो है लागू हुआ। और क्या इसके अंदर भी कुछ अमेंडमेंट्स हुए हैं, अगर उसके बारे में भी हम बात करें तो एक अमेंडमेंट 1988 में हुआ है। अगर हम बात करें अमेंडमेंट्स की कि इसके अंदर क्या अमेंडमेंट्स हुए हैं, जैसे ऊपर से हम एक बेसिक वो ले रहे हैं इसका आइडिया, तो इसमें एक 1988 और 2001 में ये दो यहाँ पर अमेंडमेंट्स हुए हैं। मेनली अमेंडमेंट क्यों होता है कि मेन जो एक्ट का पर्पस है ना, वो पर्पस ये है कि ड्रग्स वगैरह का अब्यूज ना हो, ठीक है। अब आपको मालूम है इंडिया की हिस्ट्री के बारे में कि ये सब चीज़ें बहुत ही आम थी पहले के ज़माने में, 2000 बीसी की बात करें या बहुत यूज़ किया जाता था, ठीक है। अब क्या होता है ना कि अब जो है इन चीज़ों को रेगुलेट करने की ज़रूरत है, क्योंकि अब देखो इनका मेडिसिनल पर्पस है, मेडिसिन्स वगैरह में उपयोग किया जाता है इन ड्रग्स का, ठीक है। तो उनके लिए उतना जो है, जो ड्रग्स के लिए बचा रहे और उस चीज़ को प्रोटेक्ट करना है इनको मेन पर्पस, और बाकी चीज़ों के लिए, ठीक है, इसका एब्यूज़ को कम किया जा सके, उसको रेगुलेट करने के लिए मेनली एक्ट डील करता है, तो ये आपके दो अमेंडमेंट है। अब क्या 2014 में भी एक अमेंडमेंट हुआ है इसका। अब 2001 में क्या हुआ, इन्होंने ना बहुत स्ट्रिक्ट प्रोविजंस अभी आपको देखने को मिलेगा, इवन 31 का ए जो है डेथ पेनल्टी के बारे में बात करता है कि डेथ पेनल्टी भी दी जा सकती है अगर वापस से कोई ने सब्सिक्वेंट ऑफेंस किया है तो, ठीक है। तो पेनल्टी बहुत ही स्ट्रिक्ट थी 2001 में जो अमेंडमेंट लाया, बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट पेनल्टी थी। अब उससे हो क्या रहा था, स्ट्रिक्ट पेनल्टी थी, जो लोग इस चीज में बिजनेस में है, डील कर रहे हैं मेडिसिन में, वो भी घबरा गए। तो इस चीज को मेन जो पर्पस है ना इसका, वो सर्व नहीं हो पा रहा था। तो 2014 का एक अमेंडमेंट लेकर आए, 2014 का अमेंडमेंट लेकर आए और उन्होंने क्या किया इसके अंदर कुछ बदलाव किए, कुछ पनिशमेंट्स जो हैं थोड़ी सी कम लेस स्ट्रिक्ट करी उन्होंने, ठीक है। ये आपके अमेंडमेंट्स हो गए। अब उसके बाद अगर हम आगे बात करें, इंटरनेशनल कन्वेंशंस भी हुए 1961, 1971, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अगर आप नोट करना चाहते हो, और आगे हम पढ़ेंगे भी, इसलिए मैं ज़्यादा यहाँ पर आपको, अ, लिख नहीं रहा हूँ, ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं क्योंकि 1961 में हो गया, देन 1971 में हो गया, 72 में आपके कुछ प्रोटोकॉल्स आए थे, उसके बाद 1988, ये तीन कन्वेंशन हुए हैं आपके इंटरनेशनल कन्वेंशन NDPS के ऊपर, ठीक है। अब क्या हुआ, जो ये इंटरनेशनल कन्वेंशंस हुए तो इनमें बोला गया कि सारी जो भी स्टेट्स है, कंट्रीज है, वो आए, अपने आप को पार्टी बनाए इसके अंदर, और ये ये चीज़ों को बैन किया जाए जिससे एब्यूज़ वगैरह ना हो और ये वगैरह चीज़ें ना हो। तो ये मेनली कन्वेंशन है, उतना डिटेल में नहीं जाएंगे क्या हुआ क्या नहीं हुआ, है ना, उतना डिटेल में नहीं जाएंगे। तो ये मेनली बेसिक कन्वेंशन है। अब बात करते हैं आपके एक्ट के ऊपर, ndps act 1985 exam point of view से एक्ट नंबर इंपॉर्टेंट होते हैं, डेट्स वगैरह इंपॉर्टेंट होती हैं। तो 16 सितंबर 1985 ये इस एक्ट की क्या है, इनेक्टमेंट डेट है। उसके बाद अगर हम बात करें एनफोर्समेंट डेट की, कब ये फोर्स में आया, तो आज हम लेक्चर रिकॉर्ड कर रहे हैं, आज तारीख है 11 नवंबर, और इसी तारीख को, सॉरी फोर्टीन नवंबर, 11 नहीं 14 नवंबर, ठीक है, फोर्टीन नवंबर 1985 को आपका ये एक्ट फोर्स में आया था। आज ही के दिन एक तरीके से ये एक्ट फोर्स में आया था, तो बड़ा ही शुभ दिन है इस एक्ट को आज पढ़ने का, ठीक है। तो आप इसको याद भी रख सकते हो, 14 नवंबर 1985 अभी रिसेंटली गया, और आपका एग्जाम अगर AD, MPADPO का एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो वो भी 18 दिसंबर के आसपास आने वाला है, ठीक है। तो 14 नवंबर 1985 को ये एक्ट फोर्स में आया। दोनों ही डेट इंपॉर्टेंट है, डेट्स वगैरह ध्यान रखिएगा। एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू अगर कोई एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो एमसीक्यू पॉइंट ऑफ से, तो डेट्स वगैरह इंपॉर्टेंट होती हैं, एक्ट नंबर इंपॉर्टेंट होता है, कई बार पूछ लिया जाता है। अब बात करते हैं इसका प्रियम्बल, इसका ऑब्जेक्टिव, इसका पर्पस क्या है इस एक्ट का, तो आपके सामने लिखा हुआ है, देखते हैं। An act to consolidate and amend the law relating to narcotic drugs, to make stringent provisions for the control and regulation of operations relating to NDPS.
To provide for the forfeiture of property derived from और यूज्ड इन। देखो जो ये ड्रग्स है ये इनको एज अ प्रॉपर्टी भी ट्रीट किया जाएगा कि अगर कहीं ये मिलती हैं, ठीक है, तो या फिर किसी चीज़ के अंदर मिली, एनिमल वेजल कहीं पे भी इस तरीके से ले ले जाया भी जा रहा था तो उसको भी वो फॉरफीट कर सकती है सरकार, ठीक है। आप इलिसिट ट्रैफिक मतलब अवैध व्यापार कर रहे हो तो वो सब चीज़ें भी जो है फॉरफीट की जा सकती हैं। आपने ऐसा कोई ड्रग्स बनाया या उसमें डील किया तो उन सब चीज़ों को फॉरफीट किया जा सकता है। And to implement the provisions of international convention. Sir इसको क्यों हम ऐसा इंटरनेशनल कन्वेंशन को क्यों हम इंप्लीमेंट कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि इंडिया रेटिफाइड पार्टी है, इंडिया ने उस कन्वेंशन में वो पार्टी है। तो अब जब आप पार्टी बनते हो ऐसे कन्वेंशन की तो वहां पर क्या होता है कि आपको उन ऑब्लिगेट, आप ऑब्लिगेटेड होते हो कि उन सब चीज़ों को आपको आपके जो भी आप एक्ट बनाओगे आपकी कंट्री का ndps से रिलेटेड, तो इन सारी चीज़ों को आप उसके अंदर इन्वॉल्व करोगे, इन सब चीज़ों रूल्स रेगुलेशन इनसे सिमिलर आप प्रोविजंस बनाओगे एज पर जो भी आपकी कंट्री का जैसा भी सीन है, ठीक है। तो ये बात करता है इंटरनेशनल कन्वेंशंस को भी इंप्लीमेंट करना है, ये भी इसका एक पर्पस, इसका एक ऑब्जेक्टिव है। सबसे पहले तो इन ऑब्जेक्ट्स को ये तीन या चार पॉइंट्स बनेंगे, आप साइड में लिख लें क्योंकि इन पर भी क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, कि ndps किन किन चीज़ों से डील करता है। तो ये आपका हो गया प्रियम्बल। अब हम एक्ट को आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले हम समझ लेते हैं, चलिए सेक्शन वन भी कर लेते हैं, उसके बाद सेक्शन टू स्टार्ट करने से पहले मैं सबका आपको एक बेसिक आइडिया दे दूंगा कि कोका डेरिवेटिव क्या होता है, कैनबिस वगैरह क्या होता है, चरस गांजा जो भी यहाँ पर डिफाइन है सबको एक बार हम देख लेंगे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं चैप्टर वन प्रिलिमिनरी के बारे में। एक्ट का नाम है ndps act 1985, ठीक है। अब मुझे ये बताने की जरूरत नहीं है कि इसके अंदर जो है टोटल कुल मिलाकर कितने 83 के आसपास सेक्शंस हैं, 83 सेक्शंस हैं और, अ, स्केड्यूल भी है जहां पर अभी हम देखेंगे, स्केड्यूल की चर्चा भी नहीं करते हैं, आगे भी हम देखेंगे जहां पर लिस्ट वगैरह दी हुई है कि क्या ड्रग्स वगैरह क्या साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस हैं, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अभी पहले हम चलते हैं आपका, अ, सबसे सेक्शन वन के ऊपर। सेक्शन वन बात करता है कि एक्ट कहाँ पर अप्लाई होगा, एक्ट एक्सटेंड करेगा होल ऑफ इंडिया पर। बट यहाँ पर एक और चीज़ है, होल ऑफ इंडिया के साथ साथ ये उन सिटीजन्स पे भी जो इंडिया के बाहर रह रहे हैं उन पर भी लागू होगा। To all citizens of India जो कि आउटसाइड इंडिया है। देन और कहाँ लागू होगा, उन पर्सन पर भी जो शिप या एयरक्राफ्ट जो कि इंडिया में रजिस्टर्ड है और भले ही वो बाहर फॉरेन में भी हो तो उसको भी वहां भी लागू माना जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोनों ही, extend whole of India, citizens outside India and even वो शिप या वो एयरक्राफ्ट जो कि इंडिया में रजिस्टर्ड है उस पर कोई व्यक्ति है उस पर भी लागू होगा। देखो बात क्या की गई, यहाँ पर्सन की बात की गई है, यहाँ पर सिटीजन नहीं लिखा, मतलब अगर फॉरेन व्यक्ति भी ऐसी कोई इंडिया की शिप या एयरक्राफ्ट पर है तो उस पर भी ये एक्ट लागू होगा, ठीक है। देन आता है आपका क्लॉज, अ, सबसेक्शन थ्री, बात करता है एनफोर्समेंट डेट, तो हम ऑलरेडी देख चुके हैं चौदह नवंबर उन्नीस सौ अब आते हैं section two definition clause. Definition clause के ऊपर आने से पहले चलते हैं, कुछ चीज़ों को समझ लेते हैं, ज़्यादा बेहतर होगा। ठीक है, आपके सामने आपको डायग्राम्स दिख रहे हैं। डायग्राम के पहले भी थोड़ा सा ऊपर चलते हैं, जो चीज़ें मुझे बतानी मैं एक बार आपको बता देता हूँ। जैसे कि क्या होता है ना, अब हम एक्ट जो पढ़ रहे हैं वो समझना जरूरी है, narcotic drugs and psychotropic substance. तो Narcotic Drugs आप पढ़ रहे हो तो आपको जानना भी तो जरूरी है Narcotic Drugs क्या है। अब देखो, अगर आप डेफिनेशन देखोगे Narcotic Drugs की, तो Narcotic Drugs के अंदर उन्होंने अलग-अलग चीज़ें मेंशन की हुई है, जैसे कि कैनाबिस का नाम है, ठीक है, कोका लीफ आता है आपका, then opium, opium, poppy straw वगैरह, ये सब चीज़ें वहां पर लिखी हुई हैं। ठीक है, अब इनको हम एक एक करके समझेंगे ये क्या है। ठीक है, अब अगर हम सबसे पहले बात करें कैनाबिस की, तो कैनाबिस का जो पौधा होता है वो इस तरीके का होता है। अब इसकी हम बात करें कि ये किसकी, किस जाति का है ये पौधा, तो इसका जो नाम है वो जीनस कैनाबिस करके है। मैं साइड में लिखते जाता हूँ, अगर आप चाहें, वैसे बुक में दिया हुआ है जब हम डेफिनेशन पढ़ेंगे, बट अगर आप अभी नोट वगैरह कर रहे हैं तो आप कर सकते हो। तो जीनस कैनाबिस करके है ये, उसका, उस जाति का ये पौधा है कैनाबिस। अब जो कैनाबिस प्लांट है, ठीक है, जो आपका कैनाबिस प्लांट है, ये, ये इसी से जो है तीन चीजों बनती हैं आपका, जैसे कि एक हो गया चरस, ठीक है, उसके बाद हो गया गांजा, उसके बाद कोई भी मिक्सचर या ड्रिंक, मतलब आप भांग वगैरह कह सकते हो। तो ये आपका कैनाबिस प्लांट के अंदर चरस, गांजा और भांग, ये तीनों चीजें किस चीज से ड्राइव होते हैं, ये इस ही प्लांट जो आपको ये दिख रहा है, ये प्लांट हो गया, ये इसके जो है सीड्स हो गए, ठीक है, ये कैनाबिस लीफ वगैरह हो गई। अब क्या होता है ना, अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है, अलग-अलग प्रोसेस है। अगर आप देखोगे प्रोसेस इसकी तो अलग-अलग प्रोसेस है। अब जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो ये चरस है, ठीक है, charas is made by rubbing the tops of the live plant. अब क्या होता है ना, इसको ना रगड़ा जाता है हाथ पे, चिपचिपा मटेरियल होता है, रेजिन कहते हैं, ठीक है, उसके, उसको आप जितना रगड़ोगे, जितना स्लो तरीके से करोगे, उससे चरस बनता है, ठीक है। गांजा, उसके बाद भांग, आपको मालूम है भांग लीव्स वगैरह को जो आप उनको, अ, मिक्स करके पीस के जो है वो भांग बनती है, और इसी तरीके से गांजा भी अलग-अलग तरीके से अलग-अलग चीज़ से सेम प्लांट से ड्राइव हो रहा है। ये बेसिकली मुझे आपको बताना है, ये मुझे आपको समझाना है, ठीक है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप इसको रीड कर सकते हैं आराम से। मेरा जो पर्पस था मैंने आपको बता दिया कैसे क्या होता है। अब आगे बढ़ते हैं, ये हो गई बात कैनाबिस से रिलेटेड। अब यही यहाँ पर आपके इन एक्ट में डिफाइन है, दो के तीन के ए में जो है चरस को बताया गया है, ठीक है, वैसे ही दो के तीन के बी में गांजा और एनी मिक्सचर ये सी में बताया गया है, राइट। कैनाबिस प्लांट जो है आपका ये दो के चार में इन्होंने यहाँ पर बताया है इस एक्ट के अंदर। उसके बाद अगर हम बात करें कैनाबिस हैम्प तो ये दो के तीन के अंदर है, और आगे बढ़ते हैं।
अब आता है आपका, जैसे कि अगर हम बात करें किस चीज़ के बारे में, कोका डेरिवेटिव के बारे में, ठीक है। कोका डेरिवेटिव के बारे में अगर हम बात करें, जो कि आपका ये है कोका लीफ के बारे में, कोका डेरिवेटिव के बारे में बात करें तो आपके एक्ट के अंदर दिया हुआ है ये। और अब बेसिकली जो है ना कोका डेरिवेटिव ये कैसे बनता है या ये कहाँ से आता है, तो आपको मैं एक प्लांट दिखाता हूँ जो कि इसका प्लांट है, ये है कोका प्लांट, ठीक है, इसको कोका प्लांट कहते हैं। और ये आपका जो है ओपियम पॉपी है, अफीम कहते हैं जिसको हम हिंदी में, इसको अफीम कहते हैं, ठीक है, ओपियम पॉपी। ऊपर वाला आपका हो गया कोका प्लांट। अब ये इसकी जो पत्ती हैं ये लीफ हो गई। अब समझो देखो क्या है, अब इसका जो ये है ना, ये किस जाति का पेड़ है, ये है जीनस एरिथ्रोजाइलोन, एरिथ्रोजाइलोन, जीनस एरिथ्रोजाइलोन करके है, उससे निकलता है। उसका ये मतलब उसका एक तरीके से हम कह सकते हैं स्पीसीज है, वंशज है, जो भी आप कह लो, तो वो उससे ड्राइव होता है कोका प्लांट, ठीक है। अब कोका प्लांट से क्या ड्राइव होता है, मतलब कोका प्लांट में जो लीफ है और ये सब जो हो गए आपका, अ, कोका डेरिवेटिव हो गए, उन्हीं का मिश्रण होता है एक तरीके से, इंग्रेडिएंट कह लो आपकी, आप जो उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं तो वो डेरिवेटिव हो गया। उसी के अंदर आपको देखने को मिलेगा कोका लीफ और उसका डेरिवेटिव। ये बेसिकली हो गया आपका कोका प्लांट से रिलेटेड, ठीक है। ये कहाँ से बनता है या क्या है ये मैं आपको बता रहा हूं। जीनस एरिथ्रोजाइलॉन करके होता है, उसका ये क्या है, उस जाति का ये पौधा है, ठीक है। जैसे कि हमने कैनाबिस के केस में देखा था जीनस कैनाबिस, वो उस जाति का था कैनाबिस प्लांट, वैसे ही ये इस जाति का प्लांट है, ठीक है। अब क्या डिटेल में है क्या नहीं है वो हम समझेंगे आगे जब हम इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे। बेसिकली आप इन डायग्राम से समझो कि ये क्या और किस तरीके से दिखता है, तो आप डिफ्रेंसिएशन कर पाओगे, डिफ्रेंशिएट कर पाओगे इनके बीच में, ठीक है। ऊपर हमने कैनाबिस देखा, नीचे हमने कोका प्लांट देखा, अब आता है आपका ओपियम पॉपी, ठीक है। इस तरीके का दिखता है, नीचे बड़ी सी डाल सी होती है, ऊपर ये, अ, फ्रूट सा होता है ओपियम का, और इसको कहते हैं। अब ये किस चीज से बनता है, तो पेपावर सोमनीफेरम एल, पेपावर सोमनीफेरम, इस चीज को ना भी लिखें तो अभी हम आगे आपके एक्ट में दिया हुआ है, डायरेक्ट अगर आप रखे होंगे तो ये इस जाति का है ओपियम पॉपी। तो ओपियम पॉपी इस जाति का है, अगर कभी क्वेश्चन आ जाए तो इन चीजों को आपको ध्यान रखना है। आगे फिर हम अभी देखेंगे कहाँ पर डिफाइन है, क्या चीज़ है, वो सब देखेंगे, ठीक है। तो बेसिकली आप समझ गए होंगे, ठीक है। हशीश वगैरह सब इन्हीं चीज़ों से बनता है। कोकेन जो है कोका प्लांट से ही, अ, ड्राइव होता है आपका, और हीरोइन जो हो गया वो कैनाबिस से बनता है। तो ये सब इन्हीं चीज़ों से बनते हैं। अब बेसिकली हम आ जाते हैं आपके एक्ट के ऊपर, या और जो मेनली एक्ट का नाम है वो समझ लेते हैं, narcotic drugs and psychotropic substance के बारे में। अब जो आपका नारकोटिक ड्रग्स है ना, ये दो के फोर्टीन में दिया हुआ है आपके इस एक्ट में, और वहीं पर साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस जो है ये दो के तेईस में, टू का ट्वेंटी थ्री जो है इस बारे में बात करता है, इनकी डेफिनेशन के बारे में। अब बेसिकली अंतर क्या होता है ना, जैसे कि नारकोटिक ड्रग्स हो गए, ये मसल रिलैक्सेशन के लिए, सेंसिटिविटी को रिड्यूस करने के लिए यूज़ किया जाता है। वहीं पर साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस है ना, ये दिमाग पर असर करता है, ये माइंड पर, कॉन्शियसनेस के ऊपर ये आपके अटैक करता है, ठीक है। अब जैसे कि हम एक और ओपियम पॉपी का अगर आपने एक बहुत ही फेमस वो है सीजन जिसका क्या बोलते हैं, बहुत ही फेमस वेब सीरीज है, आपने अगर देखी होगी तो गेम्स ऑफ थ्रोन जीओटी या फिर द हाउस ऑफ ड्रैगन जो अभी रिसेंटली आया, आपने वो देखा होगा, तो वहां पर मिल्क ऑफ पॉपी करके वर्ड यूज किया था इन्होंने, ठीक है। जब वो जो राजा होता है वो बहुत ही पेन में होता है तो मिल्क ऑफ पॉपी दिया जाता है, क्यों? उसके पेन को रिड्यूस करने के लिए। तो वही एक तरीके से मेडिसिनल पर्पस बहुत है इन चीज़ों के कि उनको एज अ मेडिसिन यूज़ किया जाए, एक अमाउंट ऑफ क्वांटिटी जो है उसमें अगर यूज़ किया जाए तो मेडिसिनल बेनिफिट्स भी काफ़ी हैं। तो इसी चीज़ को प्रिजर्व करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए और इनके अब्यूज़ से बचने के लिए, ठीक है। कई लोग डिप्रेशन में आ जाते हैं, इनका इस्तेमाल करने लगते हैं, एक हद से ज़्यादा इस्तेमाल, आप पानी भी अगर एक हद से ज़्यादा पियोगे तो वो भी आपको कहीं ना कहीं नुकसान करेगा। तो वही इसका मेन चीज़ है। तो ये हो गया आपका NDPS, then narcotic drugs हो गया, साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस हो गया। डेफिनेशन हम जो पढ़ेंगे तो उसको वहीं पर हम अच्छे से एलेबरेट करेंगे। अब आ जाते हैं डेफिनेशन क्लॉज पे। आई होप अभी तक आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी कि किस बारे में बात हो रही है। अब बढ़ते हैं डेफिनेशन क्लॉज पर, एक एक डेफिनेशन को देखते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, इंपॉर्टेंट चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करेंगे और बहुत ही इनडेप्थ जाने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहला डेफिनेशन जो है एडिक्ट के बारे में बात करता है, टू का वन बात करता है means a person who is dependence on any narcotic drugs और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस, मतलब जो डिपेंड है इन ड्रग्स पर या इन सब्सटेंसेस के ऊपर, उसको यहाँ पर एडिक्ट बताया गया है। दूसरा बात करता है बोर्ड के बारे में। कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं कि यहाँ पर बोर्ड का मतलब क्या है। तो बोर्ड मतलब है central board of excise and custom, जिसको central board of revenue act के तहत बनाया गया है, उसी को यहाँ पर बोर्ड माना गया है। तो इसको ध्यान रखिएगा, सीबीईसी इसका शॉर्ट फॉर्म है, central board of excise and custom के अंदर ये आता है। देन अगर हम बात करें तीन, तो बात करता है कैनबिस के बारे में। कैनबिस, अब जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया, कैनबिस प्लांट से जो ड्राइव होता है, चरस, गांजा और मिक्सचर, ये हम तीनों ऑलरेडी देख चुके हैं वहां पर, इसको रीड कर लेते हैं। देखो जैसे कि मैंने बताया था, रेजिन को वहां पर घिस घिस के सेपरेट कर कर उससे बनाया जाता है चरस को। तो चरस दैट इज सेपरेटेड रेजिन, किसी भी फॉर्म में हो, भले ही से क्रूड हो, कच्चा हो या purified, obtained from the cannabis plant, cannabis plant से लिया गया है, एंड इंक्लूड करता है concentrated preparation and resin known as hashish oil या फिर लिक्विड हशीश, जैसे कि वहां पर हमने पढ़ा था ऊपर। ये डायग्राम आपको याद आ रहा होगा, एक बार वापस बता देता हूँ।
ये देखिए, hashish is made through separation of trichomes. ये ट्राइकॉम्स वगैरह क्या है सर? ये एक्चुअली प्लांट के अंदर ही जो लीव्स में होता है ना, उसी से निकलता है ये, ठीक है। तो इस चीज़ को यहाँ पर हशीश ऑयल कहा गया है। आगे बढ़ते हैं। देन गांजा, बी में यहाँ पर गांजा डिफाइन है, दैट इज बाय फ्लावरिंग और fruiting tops of the cannabis plant, exclude कर दें उसमें से सीड्स को और लीव्स को हटाकर उससे बनाया जाता है, when not accompanied by the tops by whatever name they be known और designated, and C any mixture with और without any neutral material of any of the above forms of cannabis, या कोई ड्रिंक वगैरह प्रिपेयर की गई, भांग वगैरह, तो वो चीज़ यहाँ पर आ जाएगी। देन आगे बात करते हैं फोर्थ में कैनाबिस प्लांट को यहाँ पर बताया है, मतलब plant of the genus cannabis, ये हम ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, टू का फोर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देन आता है आपका टू का four A, central government factories. Central government factories क्या है? तो जो factories owned by central government है वही है, या फिर कोई फैक्ट्रीज ओन्ड बाय कंपनी जहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास इक्यावन प्रतिशत की क्या है, पेड अप शेयर कैपिटल है, तो उसको भी सेंट्रल गवर्नमेंट की फैक्ट्री माना जाएगा, क्योंकि मेनली जो है उनके पास है इक्यावन परसेंट। आगे बात करें कोका डेरिवेटिव की, टू का फाइव। कोका डेरिवेटिव मतलब क्या है? यहाँ पर उन्होंने बोला क्रूड कोकेन, जैसे कि मैंने बताया कोकेन भी इसी से ड्राइव होता है। क्रूड कोकेन मतलब कच्चा cocaine, that is any extract of coca leaf. Coca leaf हमने देखा वहां पर पत्ती है, मैंने आपको प्लांट दिखाया था, ठीक है, जिसको यूज किया जा रहा है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मैन्युफैक्चर करने में कोकेन, तो उसको कहा जाएगा यहाँ पर, वो कोका डेरिवेटिव के अंदर ही आ रहा है एक तरीके से। देन, देन आता है आपका आगे ecgonine and all the derivatives of ecgonine from which it can be recovered. अगर आप इसको देखोगे तो इसका मतलब क्या है, <clears throat> जस्ट अ मिनट, हाँ, तो एक्गोनिन क्या है, ये सब क्या है, ये भी उसी के जो एक्सट्रैक्ट्स होते हैं ना उसी से निकलता है, ठीक है। आप इतना इनडेप्थ ना जाएं कि उसका क्या मतलब है क्या, जो कि उससे रिकवर होता है उसी प्लांट से एक तरीके से, कोका से, तो इसी को कहा जाता है ecgonine. Then cocaine that is, अब इस चीज़ों को इतना इनडेप्थ पढ़ने की जरूरत नहीं है, that is methyl ester of benzoin ecgonine and its salts वगैरह, बस इसको एक बार रीड कर लेना आपकी, कई बार क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है, क्योंकि देखो यहाँ पर क्या हुआ है ना, इन्होंने डिफाइन किया हुआ है मीन्स और चार चीज़ें दी हुई हैं, तो हो सकता है कि इनमें से तीन चीज़ें वहां पर दे दी जाए और एक गलत दे दी जाए और आपसे पूछा जाए कि ये इसमें से क्या जो है वो कोका डेरिवेटिव नहीं है या उसके अंदर कवर नहीं होता है, तो वो चीज़ आपको ध्यान रखना है। जैसे कि डी हो गया, बात करता है all preparation containing more than zero point one percent of cocaine, मतलब जो भी तैयारी इसमें की जा रही, कुछ भी बनाया जा रहा है, अगर उसमें पॉइंट वन परसेंट से ज़्यादा कोकेन है तो वो कोका डेरिवेटिव है, और अगर पॉइंट वन परसेंट से कम है तो उसको इस एक्ट उस पर लागू ही नहीं होता, उसको हम नहीं मानेंगे कोका डेरिवेटिव। आई होप ये चीज़ क्लियर होगी। तो आप साइड में चाहे तो बहुत शॉर्ट में लिख सकते हो, coca derivative includes crude cocaine, ठीक है, देन, uh, ecgonine, देन, uh, कोकेन, ये मिथाइल, uh, जो है एस्टर और benzoin ecgonine and its salts and preparation जिसमें एक पॉइंट वन परसेंट से ज़्यादा कोकेन है। देन अगर आगे बात करें कोका लीफ, तो ये भी हमने देखा था जो कोका प्लांट की लीफ है, except a leaf from which all ecgonine, cocaine and any other of ecgonine alkaloids have been removed. ये एक्सेप्ट में यहाँ पर इन्होंने डाला हुआ है। बाकी कोका लीफ का मतलब हमने ऑलरेडी ऊपर देखा था, जो लीफ होती है कोका प्लांट की, इन्होंने एक्सेप्ट कर दिया कि एक्गोनिन, कोकेन इन सब चीज़ों को हटाकर जो लीफ है उसको यहाँ पर बताया गया है। एंड एनी मिक्सचर, भले ही से विथ और विदाउट एनी न्यूट्रल मटेरियल। अब इंपॉर्टेंट क्या है एग्जाम, एग्जाम के हिसाब से या एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करें तो इंपॉर्टेंट आपका ये है कि बात करता है but does not include any preparation containing not more than 0.1% of cocaine. अब इंक्लूड क्या नहीं करता है इसके अंदर, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कोका लीफ में क्वेश्चन इस तरीके से बन सकता है कि क्या इसके अंदर ये कोका लीफ अगर 0.1% से ज़्यादा है तो उसको कोका लीफ के अंदर इंक्लूड किया जाएगा, अदरवाइज नहीं किया जाएगा। तो इस पर क्वेश्चन जरूर बन सकता है, ध्यान रखिएगा। अगर 0.1% से कम है तो वो कोका लीफ के अंदर नहीं आएगा, बट इंक्लूड कब करा जाएगा, जब वो मोर देन 0.1% ऑफ कोकेन उस चीज़ के अंदर है। उसके बाद कोका प्लांट, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं, स्पीसीज के बारे में मैंने आपको बताया था इस प्लांट के बारे में। देन आगे बढ़ते हैं, सेवन ए बात करता है कमर्शियल क्वांटिटी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कई बार ऐसा होता है केस यहाँ पर बताया गया है इस सेट के अंदर कितनी क्वांटिटी में पकड़ा है तो क्या सज़ा होगी, कितनी क्वांटिटी पर डिपेंड करता है, एक कमर्शियल क्वांटिटी देखने को मिलेगी, एक आपको स्मॉल क्वांटिटी देखने को मिलेगी यहाँ पर, ठीक है। कमर्शियल क्वांटिटी क्या है, इन रिलेशन टू एनडीपीएस अगर हम बात करें तो कोई भी क्वांटिटी जो कि greater than the quantity specified by central government, central government अगर कोई क्वांटिटी बताई है, ठीक है, और उस क्वांटिटी से ज़्यादा अगर उन्होंने बताया है कि इसको हम कमर्शियल क्वांटिटी मानेंगे, तो वो क्वांटिटी से ज़्यादा अगर कोई क्वांटिटी है तो वो कमर्शियल क्वांटिटी है। इंपॉर्टेंट क्या है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्पेसिफाई किया हो, ठीक है, ये सेवन ए है। देन सेवन बी की बात करें कंट्रोल्ड डिलीवरी। अब कंट्रोल्ड डिलीवरी क्या होता है, इन्होंने बोला टेक्निक ऑफ अलाउइंग इलिसिट और सस्पेक्ट कंसाइनमेंट। अब आपने देखा होगा मूवीज, आप मूवीज देखते होगे तो आपको आइडिया होगा कि क्या होता है। आपने देखा होगा पुलिस वाला जानता है कि यार ये ड्रग्स लेके जा रहा है, बट वो उसको वहां पर नहीं पकड़ता, वो चाहता है कि यार ये जाए अपने अड्डे पर, ठीक है, अपने अड्डे पर लेके जाए या फिर ये किसी को ड्रग्स की डिलीवरी करे, उससे पैसा ले और पैसा लेके जाए जहां पर मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। तो जिससे क्या होगा ना कि छोटा मोटा ड्रग्स पकड़ के क्या होगा, पूरे के पूरे कंसाइनमेंट को, पूरे के पूरे जहां पर बन रहा है, जो मैन्युफैक्चरिंग हो रही है उसको पकड़ने को, तो उस चीज़ को यहाँ पर कंट्रोल डिलीवरी कहा गया है। देखिए रीड करते हैं, means the technique of allowing illicit or suspect consignment of NDPS, controlled substances or substances substituted from them to pass out of or through or into the territory of India इस knowledge के and under the supervision of an officer जो कि इस एक्ट के अंदर empowered है, authorized under section 50A with a view to identify the person कौन कौन involved है इस ऑफेंस में।
इस चीज़ को करने के लिए इसको कंट्रोल डिलीवरी कहा जाता है। बड़ा ही सिंपल सा है, आपको एग्जाम्पल से समझ में आ गया होगा, मैं मान के चल रहा हूँ। देन आगे बढ़े, seven C corresponding law not important. Then आता है सेवन डी, बात करता है कंट्रोल्ड सब्सटेंसेस के बारे में। Control substance means any substance जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो भी उनके पास अवेलेबल इंफॉर्मेशन थी so as to it's possible use in the, जो कि किस चीज़ में यूज किया जा सकता है, प्रोडक्शन में या मैन्युफैक्चर में Narcotic Drugs या फिर साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस में उसको बनाने में यूज किया जा सकता है। और सेंट्रल गवर्नमेंट उस चीज़ को बोल दे, उस चीज़ को डिक्लेयर कर दे कि आज से ये चीज़ कंट्रोल्ड सब्सटेंस है, उसको ऑफिशियल गैजेट में डाल दे, तो उसको कंट्रोल्ड सब्सटेंस माना जाएगा। मतलब कुल मिलाकर उस सब्सटेंस से अगर कोई ड्रग्स बन रहा है ना एनडी या पीएस के अंदर आ रहा है, मतलब Narcotic Drugs या साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस के अंदर आ रहा है, और सेंट्रल गवर्नमेंट ने अगर उसको डिक्लेयर कर दिया तो वो कंट्रोल्ड सब्सटेंस कहलाएगा। उसके बाद कन्वेयंस आपको मालूम है, ठीक है, एयरक्राफ्ट, व्हीकल, वेसल जिसमें आप ला ले जा रहे हो वो चीज़ हो जाएगी conveyance. Then essential narcotic drugs क्या है? एसेंशियल Narcotic Drugs भी यहाँ पर बहुत ही सिंपल है, मींस अ Narcotic Drug जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा नोटिफाइड है कि ये मेडिस-, मेडिकल या साइंटिफिक यूज के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, उसको एसेंशियल Narcotic Drugs बताया गया जो कि बहुत ज़रूरी है। तो इंपॉर्टेंट है एसेंशियल Narcotic Drugs. इन जो भी हम डेफिनेशन क्लॉज पढ़ रहे हैं ना, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपसे, तो ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। ओके, देन इलिसिट ट्रैफिक मतलब अवैध व्यापार बारे में यहाँ पर बताया है। In relation to NDPS means आप कल्टीवेट करो कोका प्लांट, गैदर करो कोई portion of coca plant, cultivate कर रहे हो ओपियम पॉपी, कैनाबिस प्लांट, ठीक है, और आप एंगेज हो प्रोड्यूस करने में, मैन्युफैक्चर करने में, possess, sale, purchase, transport, warehouse में रख रहे हो, यूज कर रहे हो, कंज्यूम कर रहे हो, इंपोर्ट कर रहे हो इंटर स्टेट या एक्सपोर्ट कर रहे हो इंटर स्टेट या इंडिया के बाहर या इंडिया से लाया जा रहा है, कि सब चीज़ों को यहाँ पर क्या इलिसिट ट्रैफिक के अंदर डाला गया है। देन डील करना उन एक्टिविटीज़ में जो ऊपर एक्सप्लेन है 1 2 3। देन हैंडलिंग और letting out any premises for carrying of any of the activities. मान के चलो आपने जगह दी होके रखी है, जगह दे के रखी हुई है कि यहाँ पर काम हो ये वाला, तो वो भी इलिसिट ट्रैफिक के अंदर आएगा। Other than those permitted under this act, जो ऑब्वियस सी बात है जो परमिटेड इस एक्ट के उनको छोड़ के, ठीक है। एंड आगे बढ़ते हैं। देन यहाँ पर बात की गई है any condition of any licence, term, authorisation used and includes. आप फाइनेंस करो डायरेक्टली इनडायरेक्टली इन एक्टिविटीज़ को, अबेट करो, कॉन्स्पायर करो इन फर्दरेंस, या फिर सपोर्ट कर रहे हो आप एक तरीके से पैसा दे रहे हो कि हाँ इन चीज़ों को किया जाए, आपका कुछ इन्वेस्टमेंट है ऐसी एक्टिविटीज़ में, तो वो सारी इलिसिट ट्रैफिक के अंदर आएंगी। आप हार्बर कर रहे हो, आप छुपा रहे हो किसी व्यक्ति को, ठीक है, जो इन एक्टिविटीज़ में एंगेज्ड है, तो वो भी यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर ये यहाँ पर दिया हुआ है, बट यहाँ से ये चालू है इंटरनेशनल कन्वेंशन, ठीक है। नाइन्थ जो है आपका बात करता है इंटरनेशनल कन्वेंशन के बारे में। इंटरनेशनल कन्वेंशन मीन्स व्हाट, तो यहाँ पर हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं 1961, 1971, 1972 का प्रोटोकॉल, ठीक है, देन आपका 1988 में भी था, तो ये सब इंटरनेशनल कन्वेंशन है।
ठीक है। तो इनको आप एक बार रीड कर लेना, उतना भी खास कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आप बेसिकली इतना ध्यान रखें कि ये चार प्रकार के हैं, तो आपको अगर कहीं से कुछ उन्होंने अलग ईयर कर दिया तो आपको आइडिया रहेगा कि किस ईयर वाला कब हुआ था, ये आपको नॉलेज होनी चाहिए। बाकी उसके अंदर क्या हुआ इतना इनडेप्थ जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि उसके लिए फिर एक अलग सेपरेट वीडियो बनाना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा डिटेल में हो जाएगा। ऑलराइट, देन आते हैं टेंथ मैन्युफैक्चर के बारे में। तो in relation to NDPS include करता है all processes other than production by which such drugs और substance may be obtained. Refine करना, ट्रांसफॉर्म करना, प्रिपरेशन मेकिंग वगैरह ऐसे ड्रग्स वगैरह की, उसको मैन्युफैक्चर यहाँ पर बताया गया है। हाँ, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये मैंने शायद मिस कर दिया, all processes other than production, मतलब मैंने इतना उस पर, अ, जोर नहीं डाला, बट आप समझ गए होंगे। ऑल प्रोसेसेस, सारी process other than production, produce ना करके, ठीक है, उस ड्रग्स और सब्सटेंस को, जैसे कि मान के चलिए कोई मैन्युफैक्चर कर रहा है और मतलब कोई उसको, अ, प्रोड्यूस कर रहा है, उस प्रोडक्शन कर रहा है, उसके बाद उसको रिफाइन करना, ट्रांसफॉर्म करना, उसको यहाँ पर मैन्युफैक्चर बताया गया है। Then manufacture drug means all coca derivative, medicinal cannabis, opium derivative, poppy straw concentrate, कोई अदर नारकोटिक सब्सटेंस प्रिपरेशन, है ना, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास अवेलेबल इंफॉर्मेशन थी और वो उस चीज़ को डिक्लेयर कर दे तो इसको मैन्युफैक्चर्ड ड्रग कहा जाएगा। और अगर किसको इंक्लूड नहीं किया गया है, जिसको उन्होंने डिक्लेयर किया गया है कि ये मैन्युफैक्चर्ड ड्रग नहीं है, तो उसको वहां पर नहीं माना गया है, जिसको डिक्लेयर कर दिया गया है उसको मैन्युफैक्चर्ड ड्रग माना गया है, राइट। तो ये आपका मैन्युफैक्चर्ड ड्रग हो गया। देन मेडिसिनल कैनबिस है, मेडिसिनल कैनबिस में क्या क्या इंक्लूड है, मेडिसिनल हेम्प, कोई भी एक्सट्रैक्ट या टिंचर ऑफ कैनबिस। अब ये सब वो इसके एक्सट्रैक्ट्स होते हैं कैनबिस के, जिसको उन्होंने यहाँ पर मेडिसिनल कैनबिस बताया है। देन नारकोटिक्स कमिश्नर है, इंपॉर्टेंट है, देखेंगे हम सेक्शन 5 के अंदर अपॉइंट करती है central government. Then narcotic drugs, अब ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको मालूम भी होना चाहिए, मैंने इसलिए आपको ऑलरेडी पहले ही आपको मैंने बता दिया था कि इनके जो वो है ना, आ, क्या बोलते हैं, ये 2 का जो क्लॉज किस क्लॉज में दिया हुआ है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जैसा कि यहाँ पर आपको दिख रहा है 2 का 14 जो है आपका, ये इस बारे में बात करता है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, राइट, कि ये 2 के 14 में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है नारकोटिक ड्रग्स कहाँ दिया हुआ है, क्योंकि जब भी कोई एक्ट आप पढ़ रहे हो उसी से रिलेटेड आपको एटलीस्ट मालूम होना चाहिए जो एक्ट का नाम है, उन वर्ड्स का मतलब एग्जैक्ट क्या है, पर्पस क्या है और वो कहाँ पर डिफाइन है एक्ट के अंदर। तो नारकोटिक्स ड्रग्स जो है 2 का 14 में बात करता है, हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं इसके बारे में, coca leaf, cannabis, opium, poppy straw, और इंक्लूड करता है सारे मैन्युफैक्चर्ड ड्रग्स जो हमने ऊपर देखे, ठीक है। मैन्युफैक्चर्ड ड्रग्स में भी यही सब चीजें लिखा हुआ था और साथ ही साथ में सेंट्रल गवर्नमेंट का जो नॉलेज है और उन्होंने डिक्लेयर किया हुआ है मैन्युफैक्चर्ड ड्रग, ठीक है, बट इंक्लूड नहीं करता जिसको उन्होंने क्लियरली मना कर दिया है। तो ये हो गया आपका नारकोटिक ड्रग्स, बड़ा ही सिंपल सी डेफिनेशन है, ध्यान रखिएगा क्या क्या चीजें इंक्लूड है, पक्का क्वेश्चन आने के चांसेस है नारकोटिक ड्रग्स के ऊपर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्योंकि ऑलरेडी पहले पूछा हुआ भी क्वेश्चन है आपका यहाँ से।
आगे बढ़ते हैं ओपियम। ओपियम मीन्स क्या? ओपियम यहाँ पर दो के पंद्रह में डिफाइन है। ये सारे थोड़े से आप ध्यान रखिएगा, ओपियम कोका डेरिवेटिव कहाँ पर क्या चीज़ है। ओपियम मतलब अफीम, एक तरीके से अगर आप हिंदी में इसको आ, समझेंगे अफीम, अफीम की खेती होती है, है ना, मंदसौर, नीमच, आप अगर मालूम होगा आपको एमपी के अंदर तो। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं juice of the opium poppy, ठीक है। उसके बाद कोई मिक्सचर विथ और without any neutral material and but अब यहाँ पर इंक्लूड क्या नहीं है, अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करें तो इंपॉर्टेंट क्या है कि but does not include any preparation containing not more than 0.2% of morphine. बात कर रहा है कि 2% मतलब 0.2%, दो भी नहीं, 0.2% ऑफ मॉर्फिन से कम अगर है उस चीज के अंदर जो प्रिपेयर किया जा रहा है उसको अफीम, उसको ओपियम नहीं माना जाएगा। मतलब इससे ज्यादा होना चाहिए तो इंक्लूड है, अदरवाइज वो एक्ट जो है इस पर लागू नहीं होगा। तो ये आपका एमसीक्यू है और इंपॉर्टेंट है, और इस पर क्वेश्चन पहले पूछा गया है MPADPO 2016 में और छत्तीसगढ़ वाले में भी ये एडीपीओ में ये कई दो तीन बार क्वेश्चन ये पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं तो इतना डिटेल में नहीं जाएंगे, ओपियम क्या होता है क्या नहीं होता मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं उसका, ठीक है, जीनस वगैरह क्या क्या नहीं है। देन आता है ओपियम डेरिवेटिव। अब ओपियम डेरिवेटिव में अंदर क्या क्या है, क्या क्या चीज़ें उससे एक्सट्रैक्ट होती हैं। Medicinal opium, that is opium जो कि undergone the process necessary to adapt it for medicinal use के लिए, ठीक है, with the requirement of Indian pharmacopoeia और एनी अदर फार्माकोपिया जो कि नोटिफाइड है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा, भले ही से वो पाउडर फॉर्म में हो या फिर किसी अदर फॉर्म में हो या मिक्स करके किसी और मटेरियल के साथ उसको बनाया जा रहा है, ठीक है। जैसे मेडिसिन वगैरह में यूज करते हैं, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया था, वो गेम्स ऑफ थ्रोन या द हाउस ऑफ ड्रैगन में मिल्क ऑफ पॉपी होता है पेन को कम करने के लिए, ठीक है, और नींद वगैरह आ जाए, इन चीज़ों में यूज किया जाता है। देन बी बात करता है prepared opium, that is any product of opium जो कि obtained by any series of operation design, transform किया जा रहा है ओपियम को, एक्सट्रैक्ट किया जा रहा है, suitable for smoking and the dross और अदर रेसिड्यू रिमेनिंग। आपको इतना इन डेप्थ जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको मतलब मालूम है, आपको समझ में आ गया क्या है। ऊपर ऊपर से इनको पढ़ लेना है, साइड साइड में शॉर्ट में लिख लेना है मेडिसिनल ओपियम, प्रिपेयर्ड ओपियम, जिससे आपको आइडिया रहे, ठीक है। उसके बाद ये सब चीज़ें हैं, आप इनको एक बार देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये ई वाला पॉइंट आ जाता है कि ऑल प्रिपरेशन जो कंटेन कर रहा है 2% से ज़्यादा का क्या मॉर्फिन, तो वो यहाँ पर इंक्लूड हो जाएगा इसके अंदर। अगर 2% से कम है तो वो इंक्लूड इसमें नहीं होगा, ठीक है। इन पर क्वेश्चन काफ़ी पहले भी देखने को मिले हैं कि ये जो 0.2% ऊपर हमने देखा था, 0.1% कैनबिस के वहाँ पर था, तो इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा आप, कोका में था सॉरी। ओके सो आगे बढ़ते हैं। देन ओपियम पॉपी मतलब क्या होता है, तो ये प्लांट है, स्पीसीज है पेपावर सोमनीफेरम एल का, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था, तो इन चीज़ों को ध्यान रखना है, किस स्पीसीज किस जाति का ये पौधा है, पेड़ है, इन चीज़ों पर क्वेश्चन बन जाते हैं। And the plant of any other species of papaver from which opium या फिर जो एल्कलॉइड है एक्सट्रैक्ट किया जाता है और जिसने सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसको डिक्लेयर कर दिया है कि ये ओपियम पॉपी है इस एक्ट के लिए, उसको ओपियम पॉपी माना जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये दो के सत्रह में दिया हुआ है।
राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। देन आता है poppy straw, means all part. अब पॉपी स्ट्रॉ मतलब वो जो स्ट्रॉ सी जो डंडी होती है उसको कहते हैं। Means all part except the seeds of the opium poppy harvest करने के बाद whether in their original form या कट हो, क्रश्ड हो, पाउडर्ड फॉर्म में हो, ठीक है, भले ही से उसका जूस एक्सट्रैक्ट किया हो या ना किया हो, उसको पॉपी स्ट्रॉ कहा जाएगा। पॉपी स्ट्रॉ कॉन्सेंट्रेट मतलब मटेरियल जो अराइज हो रहा है पॉपी स्ट्रॉ से, ठीक है, एक प्रोसेस होता है कॉन्सेंट्रेशन, उसको वो अल्कलॉइड्स वगैरह करके चीज़ों को उसको बनाया जाता है, तो उसको इसको ये कहा जाएगा poppy straw concentrate. Then preparation वगैरह हो गया इन रिलेशन टू एनडीपीएस, मतलब any one or more such drug और सब्सटेंस इन डोसेज फॉर्म या फिर कोई सॉल्यूशन या mixture in whatever physical state contain करता हो एक या एक से ज़्यादा ड्रग्स, तो वो प्रिपरेशन आप कैसे करते हो किसी भी चीज़ की, ठीक है, कुछ ये डाला कुछ वो डाला, प्रिपरेशन वगैरह जो भी कर रहे हो आप उस चीज़ को बनाने में प्रॉपर, अ, जो भी, अ, एंड यूज़ होगा उसका, ठीक है। देन हो गया आपका प्रिस्क्राइब्ड, इंपॉर्टेंट नहीं है। प्रोडक्शन मतलब वही है separation of opium, poppy straw, coca leaf, cannabis, जो प्लांट से इनको सेपरेट करके और ऑब्टेन करके हमने देखा था कैनाबिस के अंदर ही पत्तियों से कुछ बन रहा है, उसकी डंडी डाल से कुछ बन रहा है, उसके सीड्स से कुछ बन रहा है, तो उन चीज़ों को अलग-अलग एक्सट्रैक्ट करना को यहाँ पर प्रोडक्शन बताया गया, उनको सेपरेट करने को प्रोडक्शन बताया गया है। देन आता है बहुत ही इंपॉर्टेंट टू का ट्वेंटी थ्री, जो कि बात करता है साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस के बारे में। इंपॉर्टेंट है, एनी सब्सटेंस, वो नेचुरल हो या सिंथेटिक हो। नेचुरल मतलब जो नेचुरल चीज़ें होती, सिंथेटिक कुछ केमिकल फॉर्मूला वॉर्मूला करके बनाया हो, या फिर कोई नेचुरल मटेरियल या सॉल्ट या प्रिपरेशन ऐसे सब्सटेंस का मटेरियल का जो कि इंक्लूडेड है स्केड्यूल के अंदर। जैसे मैंने आपको बताया था एक स्केड्यूल है जहां पर लिस्ट दी हुई है साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस की, ठीक है, तो वो स्केड्यूल में मेंशन हो। देन अगर और आगे बात करें स्मॉल क्वांटिटी, हमने ऊपर कमर्शियल क्वांटिटी देखा था कि सेंट्रल गवर्नमेंट डिक्लेयर कर दी कोई क्वांटिटी उससे ज़्यादा, वो हो गई कमर्शियल। स्मॉल क्वांटिटी भी वही है कि कोई क्वांटिटी जो lesser than quantity specified, central government ने कोई क्वांटिटी दे दी कि इसके नीचे स्मॉलर, इसके ऊपर कमर्शियल, तो उससे नीचे है तो वो स्मॉल क्वांटिटी के अंदर आ जाएगा, ऊपर है तो कमर्शियल के अंदर चला जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन बन सकते हैं इस पर, ध्यान रखिएगा। Then to import inter state, अब देखो इंट्रा स्टेट और इंटर स्टेट आई होप आपको मालूम होगा, इंट्रा और इंटर में अंतर आपको मालूम होगा। इंट्रा मतलब स्टेट के अंदर ही और इंटर स्टेट मतलब कि एमपी से यूपी, यूपी से MP. Means to bring into a state और union territory in India from another state और यूनियन टेरिटरी इन इंडिया, ये होता है इंटर स्टेट। इंट्रा होता कि एमपी के अंदर ही आप कर रहे हो तो वो इंट्रा हो गया, एमपी से यूपी, यूपी से एमपी तो ये इंटर स्टेट हो गया। ऐसे कोई इंपोर्ट वगैरह करना। देन नेक्स्ट आता है इंपोर्ट करना इंडिया में, तो वही सब चीज़ें उन्होंने एक्सप्लेन की गई है कि means to bring into India, कहाँ से, obviously outside India, and even include करता है bringing into any port और एयरपोर्ट और place in India of NDPS जो कि intended to be taken out of India without being remove from the vessel. मान के चलो इनको कोई देश जाना है, ये पहले एयरक्राफ्ट से इंडिया लैंड हुए, अब ये इनको उतारना नहीं है यहाँ पर, यहीं से इनको जाना है श्रीलंका या कहीं और जाना है, तो उसको भी हम यहाँ पर इंपोर्ट इनटू इंडिया मानेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
देन एक्सपोर्ट फ्रॉम इंडिया, मालूम है आपको इंडिया से बाहर ले जाना एक्सपोर्ट कहलाएगा। एक्सपोर्ट इंटर स्टेट, एक स्टेट से दूसरे state. Transport taken from one place to another within the same state और यूनियन टेरिटरी। यूज वगैरह इन रिलेशन टू एनडीपीएस, मतलब किसी भी तरीके से यूज एक्सेप्ट पर्सनल कंजम्पशन को छोड़ के, ठीक है, पर्सनल कंजम्पशन के अलावा आप किसी भी तरीके से यूज कर रहे हो तो उसको यूज की कैटेगरी में डाला हुआ है। देन वर्ड्स और एक्सप्रेशन जो यहाँ पर यूज हुए हैं बट डिफाइन नहीं है तो उसको सीआरपीसी से समझा जाएगा और किसी से नहीं। ऑलराइट, तो आई होप यहाँ तक आपको क्लियर होगा। सेक्शन 2 जो है हमने इंपॉर्टेंट चीज़ें ऑलमोस्ट कवर की हैं, इनको आप ध्यान से अच्छे से पढ़ लीजिएगा, कुछ समझ में ना आए तो आप पूछ सकते हो। देन बढ़ते हैं सेक्शन 3, बहुत ही इंपॉर्टेंट है सेक्शन 3। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि भाई जो आपका स्केड्यूल के अंदर साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस की लिस्ट दी हुई है कि ये साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस जो है ये इसके अंदर आएगा ये नहीं आएगा, तो अब उसमें ऐड और ओमिट कौन कर सकता है। हम अधिकतर देखते हैं कि अलग-अलग लिस्ट है, इसके पहले हमने एक्सप्लोजिव एक्ट पढ़ा, इसके पहले और भी हमने कई एक्ट पढ़े, तो कई बार ऐसा देखने को आया था कि स्केड्यूल में ये चीज़ें दी हुई हैं, तो ओमिट ऐड कौन कर सकता है। वैसे ही यहाँ पर है बात करता है सेंट्रल गवर्नमेंट, अगर लगता है सेंट्रल गवर्नमेंट को तो वो ऐड और ओमिट कर सकती है साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस की लिस्ट में जो कि स्केड्यूल में दी हुई है, ठीक है। ऐसे कोई इन्फॉर्मेशन मिला, एविडेंस मिला, ठीक है, उनको कि यार इस चीज़ का यूज़ किया जा सकता है या ऐसा कोई नया सब्सटेंस मार्केट में आया है, तो उसको उठा के वो लिस्ट में डाल देंगे, तो वो फिर रखना इलीगल हो जाएगा, कोई बच नहीं सकता, है ना। वरना कोई बोल सकता है कि भाई ये तो आ ही नहीं रहा है आपके साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस की लिस्ट में। तो इस तरीके से वो ऐड ओमिट वाली चीज़ है। तो इंपॉर्टेंट क्या है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू ध्यान रखना है, सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसा ऐड या ओमिट कर सकती है और कुछ आपको यहाँ पर ध्यान में रखने की ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं chapter 2 authorities and officers. Then आता है आपका सेक्शन 4 जो कि बात करता है सेंट्रल गवर्नमेंट मेजर्स लेगी प्रिवेंट करने के लिए और कॉम्बैट करने के लिए अब्यूज एंड इलिसिट ट्रैफिक, अवैध व्यापार ना हो Narcotic Drugs वगैरह में, इन चीज़ों को कॉम्बैट करने के लिए और इसको प्रिवेंट करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट मेजर्स लेगी, स्टेप्स लेगी, इस बारे में यहाँ पर बात हो रही है। एंड फॉर एंश्योरिंग, ये इंश्योर करने के लिए कि भाई मेडिसिनल और साइंटिफिक यूज के लिए ये अवेलेबल रहे, ठीक है, उसको भी ध्यान में रखना, एकदम भी बैन नहीं कर सकते कि कोई इसका वो नहीं करेगा, जो भी करेगा हम आगे देखेंगे लाइसेंसेस के थ्रू आप कर सकते हो, एक क्वांटिटी जो भी, अ, मेंशन होगी या जो भी कंडीशंस होगी उनको कंप्लाई करना रहेगा। आगे बढ़ते हैं subsection 2, the measures which the central government may take under that subsection include measures. अब क्या-क्या मेजर्स सेंट्रल गवर्नमेंट ले सकती है? सबसे पहला कोऑर्डिनेशन करना स्टेट गवर्नमेंट और उनके ऑफिसर्स के साथ इस एक्ट के थ्रू या कोई भी अदर एक्ट भी कोई प्रोवाइड करता हो। देन बी, जो ऑब्लिगेशंस हैं, जो इंटरनेशनल कन्वेंशन की जो पार्टी है और वहाँ पर कुछ चीज़ें उन्होंने बताया है कि ये आपको अपने अपने स्टेट में लागू करना है, ऐसे ऐसे लॉज होने चाहिए, तो उनको ध्यान में रखते हुए, तो वो एक ऑब्लिगेशन है। Then C, assistance, assistance to concern authority in foreign countries वगैरह में। Then identification, treatment, education, educate करना, आफ्टर केयर रिहेबिलिटेशन, कोई ड्रग से अगर पीड़ित है तो उनको आफ्टर केयर रिहेबिलिटेशन, जिससे वापस से उनको सोसाइटी में रीइंटीग्रेट किया जा सके उन एडिक्ट्स को, ठीक है। देन डी ए बात करता है अवेलेबिलिटी ऑफ एनडीपीएस मेडिकल और साइंटिफिक यूज के लिए, ये सब इंश्योर करना, इन सब चीज़ों के लिए वो मेजर सेंट्रल गवर्नमेंट लेगी, ठीक है। देन, uh, सी इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, यही सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर भी बताया गया है।
आगे बढ़ते हैं section 5, officers of central government. देखिए ऑफिसर ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ नहीं, यहाँ पर सिर्फ एक ही चीज इंपॉर्टेंट है, मेनली बात करता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो यहाँ पर नारकोटिक्स कमिश्नर को अपॉइंट कर रही है। नारकोटिक कमिश्नर शाल ईदर, क्या देखा क्या लिखा हुआ है, द सेंट्रल गवर्नमेंट जो है shall appoint a narcotic commissioner, and वो दूसरों को भी अपॉइंट कर सकते हैं उसको असिस्ट वगैरह करने में, है ना, सबॉर्डिनेट जो पावर यूज कर वगैरह कर सकते हैं, यही इंपॉर्टेंट है। ध्यान ये रखना है सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट कर रही है, और कुछ यहाँ से ध्यान रखने वाली कोई बात नहीं है, रीड कर लीजिएगा, सिंपल है। देन आगे बढ़ते हैं सेक्शन 6 की ओर। सेक्शन 6 बात करता है एक एनडीपीएस कंसल्टेटिव कमेटी के बारे में। तो इस पे एक्चुअली क्या 2008 में आपका एक क्वेश्चन बना हुआ है, तो ध्यान क्या रखना है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो चाहे तो कॉन्स्टिट्यूट गठन कर सकती है किसका, एक एडवाइजरी कमेटी का, जिसका नाम होगा एनडीपीएस कंसल्टेटिव कमेटी। देखो कंसल्ट करना मतलब अलग ही समझ में आ रहा है, एडवाइस वगैरह देंगे ये सेंट्रल गवर्नमेंट को, ठीक है, तो उसके लिए इसको बनाया जा रहा है। To advise the central government on such matter relating to administration of this act referred by that government. Time to time central government इनसे पूछेगी, ये बताएंगे कैसे बेहतर इंप्लीमेंट किया जा सके, कैसे बेहतर चीज़ों को लागू किया जा सके, तो एडवाइजरी कमेटी का रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पर पूछा जा सकता है क्वेश्चन कि कौन इनको अपॉइंट कर रहा है। अभी तक हमने देखा कि नारकोटिक्स कमिश्नर को सेंट्रल गवर्नमेंट बना रही है, ठीक है, यहाँ पर हमने देखा कंसल्टेटिव कमेटी, ये भी सेंट्रल गवर्नमेंट का ही है। सो इस तरीके से सिंपल तरीके से इनको याद करते चले। और आगे लिखा हुआ है अभी जो कमेटी इसके अंदर कौन-कौन होगा, तो बोला एक चेयरमैन होगा और 20 से ज्यादा लोग नहीं होंगे, नॉट एक्सीडिंग 20 मेंबर, ठीक है। बाकी और कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर ऐसा है नहीं जितना इनको, अ, जो है ये जब भी इनको ज़रूरी होगा वेन एवर रिक्वायर्ड ये मीटिंग्स वगैरह रख लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर एक और चीज़ यहाँ पर दी हुई है कि अगर इनको लगता है एक से ज़्यादा भी ये सब कमेटी बना सकते हैं, तो वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आप इसको रीड कर लेना, कुछ खास यहाँ पर है नहीं। देन आता है section 7 officer of state government. देखिए क्या बात कर रहा है, बात कर रहा है कि स्टेट गवर्नमेंट जो है अपॉइंट करेगी सच ऑफिसर्स जो उनको नेसेसरी लगता है इस एक्ट के लिए, और ऑफिसर जो अपॉइंटेड किए गए हैं वो under the control and direction of state government होंगे, ठीक है, if so directed by that government. तो ये इंपॉर्टेंट इतना कुछ है नहीं। आई होप यहाँ तक आपको क्लियर होगा। सेक्शन सेवन ए से हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, क्योंकि आज मेनली मकसद था आपको डेफिनेशन क्लॉज और एक बेसिक आइडिया देना। इसके बाद जो है इंपॉर्टेंट आई गेस 2 लेक्चर और लगेंगे और आपका ये एक्ट पूरा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कवर हो जाएगा। और ये मैं गारंटी देता हूँ कि इसके बाहर आपसे नहीं पूछा जाएगा, क्वेश्चन इजीली आपसे बन जाएंगे अगर आप ये 2-3 जो भी वीडियोस बनते हैं इनको आप कवर कर लोगे तो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।